वसीम भाई, आप ये बताईए, आपके दोनों पैर बच्पन से खराब हैं, आप कैसे मैनेज करते हैं, क्या काम करते हैं? मेरे पैर दोनों खराब हैं, मैं एक बिजली का इलेक्टिसन हूँ, अपना बैठे-बैठे मोटर बानता हूँ और अपना काम चलाता हूँ देखे, तमाचा है उन लोगो के मुँपे, जो तमाम लोग हिंदू-मुस्लिम की राजिनेदी करते हैं, ये वसीम भाई हैं, और दोनों पैर खराब हैं वसीम भाई के, लेकिन हिम्बत नहीं हारी वसीम भाई ने मोटर बानने काम करते हैं, अच्छा वसीम भाई कभी आया है, ठीज चल रहा है, थोड़ा हलका चल रहा है, तो दाल रोटी पर वाला देर आया है, तो हम ऐसा काम करेंगी, जो भीक मांगनी पड़ हैं, एक तो मैं मांगेंगी, जिनके कुछ नहीं है, आगे पीछे, अल्ला कहसू करा है, हमारा कोई नहीं हो, फिर भी हमारा काम पर रहे हैं, आपने इस माजूर पने को आपने आपना वो नहीं बनाया, हिम्मत नहीं हा रही है, नहीं हारेंगी, जब तक सास रहेगी, कभी नहीं हारेंगी, इसे के काम ना करेंगे, काम करेंगे, अच्छा करेंगे, अग्या, हमारी कौसित यहीं के हमारा नाम होए, वसी शबहद एक ऐस बच्चे का वशीन भाई का नाम हो वशीन भाई ऐसे मोटर बांथे हैं उन लोग वशिम भाई क्या कहना चाहेंगे जो ऐसे आपाइज नहीं होती लेकिन भीक मांगमना शूकर देते हैं और फाईदा उठाते हैं यह बात गलत है भीग मांगने, अपना जजवा रखे गे कुछ काम करें, जब काम चलेगा, भीग मांगने से क्या है, 70 दरवाजी पर जाएंगे, जब एक दरवाजी पर मिलेंगी, गलत है यह, जो भी कुछ है गलत है, अपना काम करो, तो अपर वाला उसमें रोजी देगा, पूछना चाहता हूं जो लोग हिंदू-मुस्लिम की राजनीदी करते हैं हिंदू-मुस्लमान को आपस में लडाने की बात करते हैं और यह कहते हैं कि मदर्सों में आतंगवाद पलता है मदर्सों से ट्रेनिंग दी जाती है आज उसी मदर्से से आपको हेल्प मिली आप ऐसे काम ना करें हैं और इसा काम ना कृंए हां मैसेज तो देना चाहिए बाई असा ना करने तो जादा बड़िया बेहतर है